कि नमस्कार आपका अमारे यूटूब चैनल में सुवागत हैं दोस्तों आप लोग इस वीडियो के माईद आप से चर्चा करेंगे कि एससी छेशल टियर वन का जो कटफ है वो पिछले साल क्या गया था और इस साल जो आपका एकजाव होगा उसमें आपको कितना नमबर लाना होगा ताकि आप टियर वन पास कर जाए ठीक है तो उससे बहले अगर आप हमारे चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करना बिलकूल भी ताकि आने वाले जितने भी सारे आगावी सरकारी परिक्षाएं हैं उसकी जनकारी मिल सके ठीक है और साथी साथ मैंने इस वीडियो के इस चैनल में अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं तो आपको टॉप हंडेड जीके का तो देखिए यहां जो लिखा उसे में लोग पढ़ते हैं और से समझते हैं एससे चैनल टेर वन कटब 2021 क्या गया तो देखिए तो यह जो मैं आपको बता रहा हूं ठीक है यह आपका केरियर पावर से मैं बता रहा हूं ठीक है और अभी अगर आप नहीं भर रहे हैं तो भ वीडियो में दाल दिया तो वीडियो को जरूर ढोरे ekhã ओन्वेड और इस प्लिश्ट राएंगे आपर लिखा हूं आपको स्सी कीच का फम कैसे घरना है कीं कर दो richtige ही ठीक है JSA and PA and SA which has been released officially by SSC SSC के दुबार रिलीज़ कर दिया गया था Combined Higher Secondary and CHSL Examination Tier 1 2021 was conducted from 12 April से 19 अपरिल और फिर 4 अगस्त से 12 अगस्त के बीच हुआ था ठीक है और यहां पर देखिए यहां पर आप कटफ देख सकते हैं ठीक है तो टीर 1 का जो कटफ गया था वो कैटेगरी वाइज देखें तो अन्रिजब्ड कैटेगरी के लिए जो कटफ गया था वो आपका टीर 1 के लिए वो 114.8888 चार गया था सी कटेगरी का देखें तो 114.16301 गया था स्टी का देखें तो 108.88563 गया था ओवी सी का देखें तो आपका 149.4634 गया था और EWS का देखें तो 117.5993 गया था ठीक है लेकिन मैं आपको इसमें एक जानकारे देदू कि हर साल का कटफ बहुत ही ज़्यादा डिफ्रेंस जराता है ठीक है बहुत ही ज़्यादा तो पिछले साल से भी अगर उसके पिछले साल यानि 2019 का कटफ देखें त तो उसमें जो कटफ गया था वो थोड़ा से ज्यादा रहा था लेकिन इस साल पिछले साल का कटफ गया था वो उससे थोड़ा से कम रहा था कि दोजर नीस का और दोजर बीस का कटफ का तुला करें तो आप देख सकते हैं जो मैंने पहले बताया था वह डोजर बीस क कटफ बताया है 2020 से किसका लेकिन यह जो मैं आपको बता रहा हूं यह देख सकते हैं अन्रिजर्ब्ट के लिए 159.52 गया था स्ट के लिए 136.10 गया था स्ट के लिए 127.32 गया था ओबी सी के लिए 156.10 गया था तो इस तरह से हर बार जो है कटफ जो जाता है वो बहुत ही ज्यादा डिफरेंस रहता है तो आप यह मत सोचे कि आप अगर कम से कम नमर लाएंगे तो आपका टीर वन क्वालिफाई हो जाएगा क्योंकि कटफ कभी भी जो है जम्प कर सकता है और अलग-अलग आ सकता है तो अभी मैं बता दू कि यह जिसल का जो टोटल सौ कोशन रहता है और टोटल 200 मार्क्स का रहता है एक कोशन दो नमबर का होता है ठेके तो आप किसी भी कैटेगरी से बिलाउंग करते हों आप मीनिमम यानि कम से कम 200 में से 150 नमबर लाने का कोश्चिस करें 150 नमबर लाने का प् एक सोपचास नमबर आप तभी लपाएंगे जब आप 75 कोशन सही करेंगे ठीक है अक्यूरेसी के साथ 100% एक्यूरेसी के साथ अगर 75 कोशन सही करते हैं यानि 75 कोशन सही होता है तभी आपका 150 नमबर आएगा ठीक है तो इससे आपका 100% जो है सफल होने का chances बढ़ जाता है और आपको बता दें कि CHSL का जो होता है exam उसमें आपको केवल 1 घंटा मिलता है यानि 60 मिनट मिलता है section wise इसमें timing नहीं होता है 4 section से question पूछा जाता है जैसे के पहला section में math रहेगा दूसरा section में English तीसरा section में reasoning और चोथा section में GKGS current affair तो इन चारों section में 25-25 question रहेगा टोटल 100 question रहेगा एक घंटा का समय मिलेगा और आपको ये सारा question बढ़ा रहा होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा question solve करें तभी आप जो है tier 1 qualify कर पाएंगे उसका descriptive paper आपको देना होता है ठीक है तो जो भी था है इस वीडियो के माईदे समय ने cut-up मैंने बता दिया और cut-up आपको number कितना लाना है 200 में से वो भी मैंने बता दिया ज़्यादा से ज़्यादा अंकल है ताकि आपका tier 1 clear हो जाए ठीक है दोस्तों दोबारा मैं बताने चाहूँगा अगर आप हमारे चैनल में पहले बार विजिट कर रहे हैं ताकि महत्वोर्ण जितने भी सारे जनकारी आती है वो मिल सके साथे अपने दोस्तों को भी share कर सकते हैं ठीक है यह पर अपने वीडियो को समाफ्त करता है आप सभी का बहुत बहुत देने बाद